करने के लिए हमें क्या चीज़े खानी चाहिए है तो अवर नाई आपको चीज़ें भिगो के रखें जैसे कि फिग है किसी भी कंट्री का ले सकते हैं फिग में बहुत पोटाशियम और कैल्शियम होता है हमारी बॉन्स को बहुत स्टॉंग रहता है फिग को मैं क्या करती हू इसको पानी में भिगो देती हूँ और रात भर ये भीगा रहता है तो अर्ली मॉर्निंग इसे खाते हैं 3, 5, or 7, or figures में आप pistachios लीजे पिस्ते और इनको आप इस तरीके से छील के इसमें डाल दें और पानी डालके आप रात को इसको भिगो के रखें सुबह उठके आपने नाश्ते से पहले ये खाने हैं और almonds, almonds best हैं आपके hair के लिए, skin के लिए, anti-cancer बहुत इसमें फाइदे हैं, brain के लिए भी बहुत अच्छा होता है ये इन दोनों चीजों को आपने भिगो देना है रात को अच्छे तरीके से वाश कर लीजेगा और इस तरीके से भिगो के ढाके रख दीजेगा सुबह उठके अपने इसे खाना है और फित को भी इसी तरीके से आपने लोगो की रहा इसको आप पानी में एक लास drinking water उसमें इस तरीके से आपने डाल के छी तरह से एक दफा मिला लेना है और बस अब आप इसको cover करके रख दीजे और ये overnight इस तरह से रहेगा सबसे पहले सुबह उट के क्या करना है आपने वो है ये ingredient मेथी के दाने मेथी seeds fenugreek seeds ये आपने एक चुटकी यनिके 3 या 5 दाने इस तरीक से मेगी के दाने पानी के साथ हांक लेने हैं और उसके बाद 15 मिनट बाद आप जाके इसको स्ट्रें करें चलने से छाने इस पानी का हल्का कलर शेंज हो गया होगा जीरे की प्रॉपरटी इस उसमे एड़ गई होगी उसको पी कॉलिस्ट्रॉल को ब्लड शुगर को सब को करता है और वेट लॉस में बेहतरीन है जीरा उसके भी 15-20 मिनट बाद आपने खानी है ये भीगी वी इंजीर फिक और फिर आप साथ में ये बदामों के छिल के छिल लीजेगा जीर खाने है जीर को प्याएब करते हैं जीर आप साथ में एड़ जाएब। झाल झाल